हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में और मैं हूं अरविंद यादव। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कल एग्ज़ाम है MPPAT का, कल है, कुछ बच्चों का परसों होगा। आठ और नौ तारीख जिससे आपको मालूम है पीसीएम, पीसीबी और एग्रीकल्चर के जो छात्र हैं वो परीक्षा दे रहे हैं। तो आठ और नौ तारीख को एग्ज़ाम है, इसलिए ये बहुत सारी बातें हैं जो आपको एग्ज़ाम में बहुत काम आने वाली हैं। जो मैं कह रहा हूँ वो आपको याद रखना है। पहली बात तो आप याद रखें, अपना प्रवेश पत्र सब लोग डाउनलोड कर लें, निकाल लीजिए उसको, ठीक है ना। और अब थोड़ा सा बच्चों में घबराहट ज़रूर हो रही होगी, जिन्होंने अच्छी तैयारी की है उन्हें मन में ऐसा लग रहा होगा कि हमारी तैयारी कमज़ोर है, ऐसा कुछ ऐसा आता है जनरली। और उन्हीं बच्चों को आता है जो सच में इनकी अच्छी तैयारी होती है, उनके मन में ये बात ज़रूर आती है कि यार ऐसा ना हो पेपर कहीं आउट नहीं हो जाए, ऐसा लगता है। रियल में इनकी तैयारी होती है उनको। जिन्होंने नहीं किया उनका तो कुछ कह नहीं सकते। बाकी सबको पॉजिटिव रहना है, सकारात्मक सोच रहना चाहिए। और जैसे कल एग्ज़ाम है जिन छात्रों का, तो उनको आज नाइट को जितना हो सके सोना है, पढ़ना नहीं है, ज़्यादा ना पढ़ें। अगर थोड़ा बहुत ऐसा लगता है कि देख लें हम थोड़ा बहुत, तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो देख सकते हैं। रात को कम से कम आठ घंटे की नींद आपको लेनी है, क्योंकि उससे दिमाग बहुत ज़्यादा फ्रेश रहेगा और जब भी आप एग्ज़ाम में सेंटर पर बैठेंगे तो चीज़ें बहुत जल्दी से आपको याद आएंगी, ठीक है ना। प्रवेश पत्र लेके जाना, आधार कार्ड का विशेष याद रखें, आधार कार्ड साथ में लेकर ही जाना है, ठीक है ना। विशेष ध्यान रखें आधार कार्ड का, ठीक है, जिससे आपने फॉर्म भरा था आधार कार्ड होना चाहिए, ठीक है। और कोशिश करें कि पानी की जो बोतल है वो लेके जाएं, क्योंकि जब हम आ, क्योंकि ऑनलाइन होना, अच्छा ये पता है बहुत सारे बच्चे तो पूछ रहे थे फ़ोन करके कि सर ऑनलाइन है कि ऑफलाइन, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है। लगभग दो हज़ार सोलह से लगभग सात आठ साल हो गई हैं जब से, आठ साल से एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन ही हो रहा है, ठीक है। तो कंप्यूटर आपको चलाना आता होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। कंप्यूटर चलाने का कोई आपको कुछ वहाँ कुछ वैसा नहीं करना है, सिर्फ आपको माउस को चलाना हो, उस पर आपको क्लिक करना है, जो भी आंसर सही होगा वहाँ पे, और नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है ना। सेव नेक्स्ट लिखा आता है, सेव नेक्स्ट सेव नेक्स्ट इस प्रकार करते जाएंगे और क्वेश्चन आ गए। आपको पता है क्वेश्चन जो है हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में आने वाले हैं, तो टेंशन लेने वाली बात है नहीं है आप, ठीक है ना। और लास्ट में आपको एक चीज़ क्लियर ही होगी कि जब भी दो सौ जैसे नंबर हैं, दो सौ नंबर क्लियर हो जाएंगे, उसके बाद आपको क्या करना है, लास्ट में जब सबमिट करते हैं तो नंबर भी स्क्रीन पर शो होते हैं कि आपके दो सौ में से कितने नंबर आए, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी आपकी क्लियर हो जाएगी, ठीक है ना। और क्वेश्चन बहुत इजी आएंगे, ऐसा नहीं है कि आपको कुछ क्वेश्चन को घुमा सकता है। और जिन लोगों की इंग्लिश थोड़ी सी अच्छी है तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा, इंग्लिश में भी अगर कोई क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है ना तो उसको इंग्लिश और हिंदी दोनों में पढ़ें। कई बार हिंदी ज़्यादा डिफ़िकल्ट पड़ जाती है इंग्लिश की अपेक्षा, ठीक है ना। तो दोनों पर आप फोकस करें, दोनों एक हिंदी में समझ में नहीं आएगा तो इंग्लिश में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप लोग जो है ना एग्ज़ाम को दें।
वहाँ पर बिल्कुल सकारात्मक रहना है, बिल्कुल नेगेटिव तो आपको सोचना ही नहीं है, नंबर आपके अच्छे आएंगे। पानी की बोतल लेके जाएं और अगर आपको बीच, बीच में वैसा लगे तो थोड़ा थोड़ा पानी या बीच में पीते रहें। अब मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पानी जैसे आप थोड़ा बहुत लेंगे तो आपका दिमाग क्या करेगा, ऑटोमेटिकली काम करता है। इस चीज़ को आप लोग प्रैक्टिकली भी समझते होंगे, ठीक है। आगे एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, अगर आपका सेंटर ज़्यादा दूर है, क्योंकि आपको पता है भोपाल, इंदौर, ग्वालियर जहाँ भी आप जा रहे हैं ना, सेंटर सिटी से लगभग पच्चीस तीस किलोमीटर दूर रहते हैं। पच्चीस पच्चीस बीस बीस और तीस तीस किलोमीटर दूर आपको सेंटर मिले होंगे। तो आप कोशिश करें क्योंकि एग्ज़ाम से दो घंटे पहले वहाँ पर आपका रिपोर्टिंग टाइम है, तो रिपोर्टिंग टाइम तक आप पहुँच जाएं, लेट ना हो। अगर जो बच्चे ज़्यादा दूर हैं तो वो एक दिन पहले ही सेंटर पर अगर नहीं पहुँच पाए तो उस शहर में, मतलब उस सिटी में ज़रूर पहुँच जाएं, जिससे वो समय पर एग्ज़ाम देने पहुँच सकें, ठीक है ना। तो इस बात का सबको विशेष ध्यान रखना है और समय का विशेष महत्व होता है, क्योंकि समय थोड़ा सा लेट होता है तो ऑनलाइन एग्ज़ाम में ये रहता है कि अगर आप समय से रिपोर्टिंग टाइम के बाद और थोड़ा सा और लेट हो रहे हैं तो फिर वो जो होती है ना, अंदर भी नहीं जाने देते हैं कई बार, तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो आधार कार्ड विशेष याद रखें। आधार कार्ड, आधार कार्ड के साथ आप टेंथ की अगर मार्कशीट आ गई, आ गई हो आपके पास तो आप उसको भी ले जा सकते हैं, ठीक है ना। और फ़ोटोकॉपी नहीं चलेगी, विशेष ध्यान रखें, फ़ोटोकॉपी मान्य नहीं होती है। ओरिजिनल आधार कार्ड ही आपको ले जाना होगा, या ओरिजिनल मार्कशीट टेंथ की आ गई हो तो उसको ले जाना होगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। पैन कार्ड तो आपको बना ही नहीं होगा, ड्राइविंग लाइसेंस भी शायद ही आपके पास हो, ये चीज़ें भी चल जाती हैं, है ना, लेकिन आपके पास ये सब चीज़ें नहीं होंगी। आधार कार्ड सभी के पास होता है, उसको लेके जाएं, ओरिजिनल, फ़ोटो कॉपी ना ले जाएं, बार बार कह रहा हूँ, ठीक है ना। और एग्ज़ाम बड़े अच्छे से देना है और नंबर जो भी आए, जितनी भी आपने मेहनत की है उसके अकॉर्डिंग आपके नंबर आ जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं। तो परेशान होने की आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। सेंटर पे समय से पहुँचें, जो भी सेंटर है। और कई बार क्या होता है कि सेंटर पे समय पे ना पहुँचने पर कई बच्चों का एग्ज़ाम छूट जाता है, तो उस चीज़ से बचने के लिए आप लोग सेंटर पॉजिटिव रहें और जो सा आपने पढ़ाई की है वो ज़रूर एग्ज़ाम में आएगी ऐसे। और कोशिश करें कि सुबह जब जाएं तो खाली पेट ना जाएं, थोड़ा बहुत कुछ खा पी कर ज़रूर जाएं, क्योंकि समय बहुत लगता है। आपको पता है तीन घंटे का एग्ज़ाम है, दो सौ क्वेश्चन है, है ना, तो थोड़ा सा खा पी के आप ज़रूर जाइएगा। और किसी का दो बजे से होगा, किसी का सुबह होगा, तो समय से पहुँचें, ठीक है। बाकी आपको आगे से ही बधाई, शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक, आप लोग सफल हों। ऐसी Agro Tech Study की ओर से आपको सभी को बधाइयाँ कि आप लोग सफल हों। बस हमारी यही इच्छा है कि आप जितने अच्छे सफल होंगे उतना बेहतर रहेगा, ठीक है ना। तो बच्चों ये वीडियो इसीलिए था आपके लिए, ये बातें काम आएंगी, इन बातों को ज़रूर आप लोगों ने सुना होगा, उम्मीद ऐसी मैं करता हूँ, ठीक है। एग्ज़ाम देने के बाद फिर हम लोग मिलते हैं कि आपका कैसा एग्ज़ाम रहा, मैं ज़रूर पूछूंगा कितने नंबर आए, कमेंट बॉक्स में लिख के आप लोग मुझे कल और परसों में दो दिन आप लोग बता देंगे, ठीक है।
ठीक है बच्चों, एक फ़ोटो ज़रूर लेके जाना, फ़ोटो जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होता है वो फ़ोटो लेके जाएं और आधार कार्ड ये ज़रूरी है, मैंने आपको बता दिया। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो जो होता है ना वो एडमिट कार्ड में लगता है। ठीक है, साइन आपको वैसे ही करने हैं एडमिट कार्ड में, और साइन यहाँ नहीं करने हैं, वहीं जाके करवाएंगे वो लोग, वहीं पे साइन करने हैं आपको। और साइन जो है जैसे आपने फॉर्म भरा था जब किए थे ना, वैसे ही साइन आपको करने होंगे, इस बात का भी थोड़ा सा ध्यान रखें, फ़ोटो का और साइन का। ठीक है, क्लियर। चलिए बच्चों नमस्कार, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।